और देखो कितना सुंदर लग रहा है माता का दरबार, इतना सुनहरा लग रहा है और धूप पड़ रही है, बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहा है। आज वीकेंड है, सैटरडे है, तो बहुत ज़्यादा संगत है। देखो लोग फोटोग्राफी कर रहे हैं यहाँ पे, क्योंकि कितनी हाइट पे हैं अभी हम, तो हाइट देखो आप कितनी ज़्यादा है। सही लग रहा है यार यहाँ का व्यू। मंदिर का रास्ता तो आप देख ही रहे हो कितना ज़्यादा खूबसूरत है। तो चलो इस रास्ते को एंजॉय करते करते मैं आपको बता देता हूँ mata naina devi ji के बारे में। तो भाई mata naina devi ji का जो मंदिर है ये हिमाचल के एक ज़िले Bilaspur में पड़ता है। अगर आप चंडीगढ़ से आ रहे हो mata naina devi तो आपको 106 से 107 किलोमीटर की दूरी पड़ेगी, जो कि आप 2 से 2.5 घंटों में कंप्लीट कर लोगे। और ये मंदिर शिवालिक की पहाड़ियों के बिल्कुल टॉप पे बना हुआ है और ये मंदिर सी लेवल से 1177 मीटर की ऊंचाई पर है। मंदिर का जो पहला द्वार है वो पूरा का पूरा चांदी से बना हुआ है और मंदिर में मुख्य 3 पिंडियां हैं। वैसे तो अगर आप कभी भी आओगे तो मंदिर में आपको हमेशा संगत मिलेगी, लेकिन जो यहाँ पे मेन मेला है वो चैत्र, श्रावण और अश्विनी नवरात्रों में लगता है। इस टाइम पे यहाँ पे बहुत ज़्यादा संगत आती है। इसी स्थान पर सती माता जी की आंखें गिरी थी, तभी इसी स्थान को Naina Devi कहा जाता है। मंदिर की खोज एक नैना गुज्जर चरवाहे ने की थी। पुरानी कथाओं के अनुसार mata naina devi ji ने नैना गुज्जर चरवाहे के सपने में आकर उनको यहाँ पे मंदिर बनवाने के लिए कहा था। तो भाई बात करते करते अभी हम पहुंच गए हैं mata naina devi ji के बिल्कुल फ्रंट गेट पे, जहां से mata naina devi ji का मंदिर शुरू होता है। तो चलो चलते हैं और आपको भी दर्शन करवाते हैं आज mata naina devi ji के। अभी हम पहुंच गए हैं mata naina devi के मंदिर के बिल्कुल पास और अभी मैं आपको पार्किंग में लेके चलता हूं और देखते हैं है ना क्या क्या फैसिलिटीज़ हैं यहाँ पे। अभी सबसे पहले पार्किंग में कार लगाते हैं और आपको बताता हूँ कि पार्किंग का प्राइस क्या है अगर आप अपनी कार लेके आते हो या आप टू व्हीलर भी लेके आते हो। और चलो चलते हैं मेरे साथ और दर्शन करते हैं mata naina devi ji के। ये सामने देखो अभी थोड़े थोड़े दर्शन हो रहे हैं माता के, ऊपर हमने वहाँ पहुँचना है। अभी देखते हैं कितनी आगे तक हमारी कार जा सकती है और कितनी हमने चढ़ाई करनी है। तो भाई मेरे लेफ्ट हैंड साइड पे यहाँ की Naina Devi जी की पार्किंग है, देखो सामने लिखा हुआ है, आपको दिख रहा होगा। और ये पार्किंग न्यू बन रही है और भी बहुत बड़ी। देखो बस स्टैंड की तरफ आ गए हैं, तो चलो नीचे पार्किंग में लगाते हैं कार। यहाँ पे मत लेके आना भाई कार को, ध्यान रखना। आपको दो रास्ते मिलेंगे ऊपर आते हुए, लेफ्ट साइड आपकी पार्किंग होगी और राइट साइड पे होगा बस स्टैंड का रास्ता बसेस का। तो अगर आप राइट साइड से, जैसे मैं ऊपर आ गया हूँ तो इस साइड पहुँच जाओगे, जहाँ पे सारी बसेस खड़ी हैं। तो यहाँ मत आना, अगर आप अपने व्हीकल पे आ रहे हो तो आपको नीचे को ही जाना है। यहाँ से हम तो यहाँ पे भी आप पार्किंग लगा सकते हो अपनी कार, पर हम अभी आगे जा रहे हैं। अपनी कार आगे जा सकती है, कितने ऊपर तक जा सकती है। तो आप अगर यहाँ से ही कार खड़ा के यात्रा करना चाहो तो वो भी आप कर सकते हो, नहीं तो आप ऊपर तक कार लेके जा सकते हो। अभी हम ऊपर ही जा रहे हैं।
तो भाई हम पार्किंग से आगे आ गए हैं और ये रास्ता आगे 3 किलोमीटर का और है। अगर आपने चढ़ाई नहीं करनी है पैदल तो आप ये 3 किलोमीटर वाले रास्ते को आप क्रॉस करके बिल्कुल ऊपर पहुंच सकते हो, जहां पे आपको सीधा मंदिर के दर्शन हो जाएंगे। बस थोड़ा सा आपको चलना पड़ेगा। तो अभी हम वही रास्ते से जा रहे हैं और ये रास्ता थोड़ा नैरो है तो ध्यान से ड्राइव करके आना कभी भी आओगे। देखो आपके सामने, लेकिन रास्ता बिल्कुल सही है, पक्का रास्ता बना हुआ है, कोई ऐसी बात नहीं है, तो आप आराम से आ सकते हो। तो भाई अभी हम ऊपर आ गए हैं और अभी आपको मैं पार्किंग दिखा देता हूँ, जो हम और भी ऊपर चढ़ाई करके आए हैं 3 किलोमीटर, मतलब कार लेके आए हैं। और यहाँ पे आपकी कार जैसे लग जाएंगी। और ये पार्किंग एरिया 100 रुपीज़ ये लेते हैं पार्किंग का, और बहुत सही पार्किंग है और अच्छे तरीके से पार्क करवाते हैं कार को। देखो तो अगर आप ऊपर आना चाहो, है ना, इतनी चढ़ाई नहीं कर सकते आप, तो आप इस तरीके से भी आ सकते हो। तो चलो अब ऊपर चलते हैं दर्शन करने माता के। तो ये आज सैटरडे है और सारी पार्किंग फुल हो रखी है ऊपर भी, क्योंकि सभी ऊपर ही आ जाते हैं। ये देखो वीकेंड है तो वीकेंड पे बहुत ज़्यादा रश होता है। देखो भाई संगत बहुत ज़्यादा, आगे कारें ही कारें खड़ी हैं। तो हमको सही मिल गई जगह, हमने लगा दी, यहाँ पे भी है। तो चलो अभी ऊपर दर्शन करने चलते हैं, यहाँ से जाएंगे। ये आपको यहाँ पे रेस्टोरेंट वगैरह में मिल जाएंगे जब आप ऊपर आओगे। अगर आपने लंच, डिनर या ब्रेकफास्ट करना है कुछ भी तो आप कर सकते हो। यहाँ के जो रेस्टोरेंट है उनमें से एक का मैं आपको प्राइस दिखा देता हूँ। तो ठीक है भाई, डिसेंट प्राइजेस हैं, कुछ ज़्यादा नहीं है, क्योंकि आप हाइट पे होते हो तो सही है प्राइजेस के हिसाब से। तो आप यहाँ पे आके खा पी भी सकते हो। तो भाई ऐसी थाली आपको 120 रुपीज़ की मिल जाएगी, जिसके अंदर मिक्स वेज है, दाल और दही, और साथ में 4 आपको फुलके मिल जाएंगे। तो चलो भाई चलते हैं आगे मत्था टेकने, और यहाँ से ऊपर चढ़ के अभी वहाँ सामने से भी हम जाते हुए ऊपर जाएंगे, चढ़ाई स्टार्ट होगी। यहाँ से डैम दिखता है ना, तो भाई यहाँ से देखो लोग फोटोग्राफी कर रहे हैं यहाँ पे, क्योंकि डैम का व्यू यहाँ से। ये देखो भाई डैम कितना सही लग रहा है यार, यहाँ का व्यू। ऊपर चढ़ते चढ़ते माता के पास जैसे जैसे आप आते जाओगे आपको इस तरीके की शॉप्स मिलती जाएंगी दोनों साइड। आप यहाँ पे पी सकते हो ड्रिंक्स। तो भैया ऐसे आपको ये स्टेयर्स चढ़ के ऊपर आना होगा।
और लेकिन ज़्यादा चढ़ाई नहीं लगेगी क्योंकि आप ऊपर ही आ जाओगे अगर कार लेके ना, आधे रास्ते से तो आप ऊपर ही आ जाओगे, तो इतना नहीं आपको लगेगा, थोड़ा सा चढ़ना पड़ेगा बस। अभी जो रोपवे फैसिलिटी है माता नैना देवी की, वो भी कुछ टाइम के लिए बंद करी हुई है क्योंकि कंस्ट्रक्शन वर्क चल रहा है। वो देखो सामने, तो ये रोपवे है, लेकिन अभी ये बंद करा हुआ है। तो यहाँ पे भाई नैना देवी माता की जो एक गुफा भी है, गुफा दर्शन रास्ता यहाँ से भी देखो। तो मैं गलती से पहले यहीं पे आ गया। गुफा भी आज बंद है, ये रहा गुफा का रास्ता। तो अभी मैं गुफा वाली साइड ही गया था, तो अभी वो बंद हो रखी है। ये आ गया पूरा मार्केट, ये देखो भाई, ये है सारी मार्केट Naina Devi जी के, जिस टाइम आप दर्शन करने जाओगे अंदर मेन दरबार में। भाई अभी हम प्रसाद लेने के लिए रुके हैं और आपको रास्ते में जाते जाते प्रसाद की शॉप्स मिल जाएंगी। से माता के लिए चुन्नी भी ले सकते हो चढ़ाने के लिए, और सारा प्रसाद आपको यहाँ मिल जाएगा। तो अपने यहाँ पे जूते वगैरह भी खोल सकते हो, और भी यहाँ पे काफ़ी सामान पड़ा है, देखो सब कुछ खरीद सकते हो भाई। हम आके ख़रीदते हैं, पहले दर्शन करते हैं। तो माता के दरबार में जाते हुए भाई आपको बहुत सुंदर ये सारी मार्केट मिलेगी आपके दोनों साइड, और यहाँ से आप प्रसाद और काफ़ी चीज़ें खरीद सकते हो, सामान आपको मिल जाएगा, की रिंग्स वगैरह भी हैं, और प्रसाद तो है ही है। ये देखो थोड़ा सा और रह गया, पहुँचने ही वाले हैं अभी हम। तो सबसे पहले अंदर चलते हैं और आपको अभी अंदर जाके दर्शन कराता हूँ। तो भाई हम मंदिर में पहुंच गए हैं, जो मेन दरबार है माता का। यहाँ से एंट्री है, ऊपर चढ़ाई करके जब आप आओगे। और शॉप्स यहाँ पे भी बहुत ज़्यादा हैं। ये भी एक रास्ता आ रहा है और सामने दर्शन हो गए हैं दरबार के। देखो कितना सुंदर लग रहा है। और ये रास्ता भी आ रहा है, देखो भाई कितना प्यारा लग रहा है। और लाइन लगी हुई है सामने। तो चलो हम भी चलते हैं और दर्शन करते हैं। तो भाई आज वीकेंड है और वीकेंड के कारण आज बहुत ज़्यादा संगत आ रखी है यहाँ पे। पहले मैं आते हुए इतना पता नहीं लग रहा था, पर अभी हमने जैसे ही देखा यहाँ पे आके तो काफ़ी संगत है, दर्शन के लिए लाइन लगी हुई है। तो ये दरबार के अंदर का कुछ नज़ारा भाई, बहुत ज़्यादा संगत आ रखी है आज यहाँ पे। और अभी बाहर से दिखाता हूँ मैं।
काफ़ी टाइम लगा हमें, 1 घंटा लग गया दर्शन करते करते और हो गया दर्शन। तो जो दरबार का जो ऊपर का ये सारा है स्ट्रक्चर है, सारा गोल्ड से बना हुआ है, ये सारा गोल्ड प्लेटेड है, आप देख सकते हो। ये देखो ये कितना सुनहरा लग रहा है और धूप पड़ रही है, बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहा है। और संगत आ रखी है, आज वीकेंड है, सैटरडे है, तो बहुत ज़्यादा संगत है। और देखो कितना सुंदर लग रहा है माता का दरबार, सोने से चढ़ा हुआ, पूरा सोने से ढका हुआ दरबार। और ये देखो कितनी हाइट पे हैं अभी हम, तो हाइट देखो आप कितनी ज़्यादा है। ये देखो, तो यहाँ पे कुंड भी बना हुआ है मत्था टेकने के लिए। तो भाई अभी हमने ये हवन कुंड है, यहाँ पे मत्था टेक लिया और इसके सामने ये गेट है और यहाँ पे भी लोग चुन्नी बांधते हैं। तो अभी मैं आपको यहाँ की एक और इंटरेस्टिंग बात बताता हूँ। जो भी आप ये गेट देख रहे हो सामने, यहाँ से जो माता का एक भक्त था जिसका नाम था जट ज्योना मोड़, उसने यहाँ से बिल्कुल नीचे जंप कर दी थी और उस जगह पे अभी भी जट ज्योना मोड़ की समाध बनी हुई है। तो भाई ये थी मेरी आज की वीडियो Mata Naina Devi temple की। तो होप करता हूँ आज की ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी, और अगर पसंद आई है तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में अपने रिव्यूज़ पक्का दे के जाना। तो मिलते हैं ऐसे किसी नेक्स्ट वीडियो में, टिल then सबको बाय बाय।